है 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 लो बच्चो नमस्कार कैसे हो ग्लोबल अकेडिमिक केस यूटूब चैनल पर आपका हार देख स्वागत है पिछली वाली क्लास में आरिटीकल उन्निस तक हुए आर्टीकल उन्निस पिछली वाली क्लास में करवा था 16 17 18 और 19 आज जो अगली क्लास का आज जो आर्टीकल नमबर 19 यह रहेगा आर्टीकल नमबर 19 आर्टीकल नमबर 20 उन्निस पिछली वाली क्लास में हो चुका है आर्टीकल नमबर 20 आर्टीकल नमबर 19 में आर्टीकल नमबर 19 की जो सेक्षण जीतक थे ए बी सी डी ए ए ए फ जी तक रायते आर्टीकल नमबर 19 था वाक्षवेतंतर ते आदी कुछ विश्यक संबंदों का प्रावधान इसमें बासन और अभिव्यक्ति की उस्वतंतर था प्रेस की उस्वतंतर था वह वाला उसमें नहीं रहेगी और वी कॉंट और अब लेकिन वो वैद होनी चाहिए उसमें कोई यार वगयरा का यूज नहीं होनी चाहिए और सहकारी समीटी को Article 19 में 97 अमेंडमेंट 2011 के द्वारा एड़ किया गया था मनमोहन सिंग के द्वारा अगर कोई ऐसा वेक्ति है जिस पर उसको वहां पर जाने से रोग दिए जाएगा व्यापार करने पर कोई जो उस पर कोई भी रोख नहीं रहेगी वो व्यापार कर सकता है लेकिन वो जो अभेद नहीं होना चाहिए वैद होना चाहिए वाता है था आर्टिकल नंबर उन्नीस और आर्टिकल नंबर भीस जो आज हम स्टार्ट करेंगे यह होता है अपरादों के लिए दोस्चिद्धी और उसके संग्रक्षन जो किताब वाली लेंगवेज है यह होता है अब यह क्या होता भी बताएंगे कमट में अप्राधों के लिए कि दोसे सिद्धी कि दोसे सिद्धी और उसके संगरक्षण कि अप्राधों के लिए दोसे सिद्धी और उसके शंगरक्षण यह है आर्टिकल नंबर 20 यह आर्टिकल नंबर 20 क्या होता है अप एसे समार सकते हो कि मानलो आज किसी वेक्ति पर कोई केस लगा है अब वो केस किसी भी मामल ने बहु सकता है मतलब आज की तारीख कुन सी है जैसे आज मानलो मानलो उसने कोई अपराद किया है 22 फरवारी और 2000 आज कितनी 24 आज के दिन उसने कोई केस कर दिया है और उस पर मतलब आज की तारीख से मुकतमा चल रहा है कोट बगेरा में और मानलो इस केस का रजल्ट जो मिल रहा है वो मानलो आगे आने वाले टाइम में मानलो कभी वो 22 फरवरी को ही और मानलो ये तुमें मिलेगा 2027 म इस दिन कोट ने रिजल्ट दे दिया है इस केस के लिए ये मानलो तुम्हारी क्या हो जाएगी रिजल्ट की डेट ये होगी रिजल्ट की डेट जो कोट ने दिया है और ये जो आपने केस किया था केस कियाता है इसका मतलब यह है कि अपरादी ने इस तारीक को तो उसने केस कर दिया और इसी तारीक से फिर उसका जो है केस चल रहा है कहां कोट में और कोट ने रिजल्ट दे दिया मानलो 22 फरवरी 2027 को या इसके तीन साल बार और मानलो उसने कोई केस किया है और उस केस के लिए इस डेट को जो केस उसने किया है वो कोई भी मामला हो सकता है और उस मामली में माझळो इस तारीड को जो इस case के लिए सजा थी जो इसने कोई case किया है और उस case के लिए माझळो उसकी सजा थी उस time पर कागज़ों में 5 बड़स है इस date को लेकिन उसका रेजल्ट कोट ने दिया है कब अपरादी वो गोशे तहराया इस तारीक को और मान लो इस तारीक को इसी सजा के लिए जो सजा बना दी गई है मतलब कानून में चेंज करके मान लो इस सजा पहले पांच वर्स थी और अब कर दिये दस वर्स तो व्यक्ती को जो सजा मिलेगी तो हुँ सजा उसको इस वाली कानून के हिसाब से पहले था जो जिस समय उसने कोई केस किया था उस केस वाले डेट को उसको जो सजा पांच वर्स थी वो पांच वर्स वाली मिलेगी ना कि जब आज उसका रजल्ट आया है डेट का मतलब सवर्य उसका कोई सजा का तो आज सजा वो दस वर्स है तो दस वर्स नहीं रहेगी सजा ये रहेगी कितनी वर्स सजा उसको पहले वाली मिलेगी प अपरादों के लिए दो सिद्धी और उसके सग्रक्षन अब करेंगे आर्टीकल नंबर 20 और अगर आप इसको थुड़ा सा अगर लिखेंगे तो आप इसमें इसा लिख सकते हैं और लेके से अच्छा समझ में आ जाएगा यह लिख लो आपस में इसी बात को जो मैंने ऐसी लखवाई है हुए मान लो मान लो किसी वैक्ती ने किसी वैक्ती ने अपराद वो डेट कितनी बताई थी 22 फरवरी 2024 को किया था और उस समय और इस उस समय सजा पांच वर्ष थी उस अपराद के लिए और कूर्ट का फैंसला और कूर्ट का फैंसला आया है 22 फरवरी 2027 को तीन वर्ष बाद और इस वक्त वो सजा बढ़ाकर दस वर्ष कर दी गई है तो वक्ती को सजा तो वक्ती को सजा पांच वर्ष वाली मिलेगी ना की दस वर्ष वाली यह ओगया आर्टीकल नंबर बीस ये हो जाएगा आर्टीकल नमबर बीस अपराधों के लिए दो सुसिद्धी और उसके संग रक्सन अपराधों के लिए दो सुसिद्धी और उसके संग रक्सन आर्टीकल नमबर 20 अब करेंगे आर्टीकल नमबर 21 आर्टीकल नमबर 21 यह होता है जीवन जीने का अभीकार है ना की मरने का अगर मरने की कोई कोशिश करता है तो वो अपराद माना जाएगा आर्टीकल नमबर 21 यह होता है जीवन जीने का अभीकार है ना की मरने का प्रान और देहिक स्वेतितरता का अभीकार आर्टीकल नमबर 21 प्रान और प्रान और देहिक स्वेतितरता का अभीकार प्रान और देहिक स्वेतितरता का अभीकार और बोल सकते हैं जीवन जीने की इच्छा और जीवन जीने का अभीकार है ना की मरने का अगर ऐसा कोई व्यक्ति जो मरने की कोशिस करता है तो उस पर या फिर उसको जो अपराद माना जाएगा कोई भी व्यक्ति है उसको जीने का जीकार है ना की मरने का यह है आर्टीकल नमबर 20 इसमें एक बात यह हो रहे है कि एक चीज जिसमें यह हो रहे है यह लिखना अगर कोई ऐसा वेक्ति है जो बिमार है या टेबलेट के सारे से या अपनी बिमारी से वो ज़्यादा गरस्त है गोली दवाई उसके चल रही है तो उस वेक्ति को भी मरने का अधिकार नहीं है अगर वो मरने की कोशिज करता है तो उस पर आपरादिक मुकदमा द लेकिन अगर कोई ऐसा वेक्ति है जो किसी यंत्र के सारे चल रहा हो जैसे मतलब की जो मतलब जो वेक्ति डाइलाइस जिसकी होती है जो किसी यंत्र के सारे पेसमेकर हो गया और सरीर से संबंद और कोई बीमारी है जो किसी यंत्र के सारे उसका जीवन चल रहा हो तो उसी व स्वस्तादमी आपके जैसे स्वस्तादमी है या कोई बिमार भी है तो बिमार को भी मरने का अधिकार नहीं लेकिन वेक्तियों को छूट दे रखिए कोट ने जो वेक्ति अपने शरीर को किसी जंतर के सारे वो चल रहे हैं जिनकी डाइलाइस बगरा होती है पेस्वेकर के सार अगर कोई वेक्ति वेक्ति आत्म हत्या की कोशिस करता है तो उसको वो तिन आई पी सी इंडियन पीनल कोड की धारात 309 के तहत वो अपराद माना जाएगा अपराद माना जाएगा हर हाल में जीने का अधिकार है मरने का अधिकार नहीं है दूसरा नोट नोट नमबर दो बीमारी से गरस्त वेक्ति बीमारी से गरस्त वेक्ति को भी मरने का अधिकार नहीं है अधिकार नहीं है नोट नमबर तीन अगर कोई ऐसा वेक्ति यह कैई बार पूछे गए हैं कंडिसंस लगा करके कतन दे देता है इस आर्टीकल को भी बात बतार हुँ यह कथन में लिख देगा त원 मैंने जलत कथन में ऐसे लिख देगा कि बीमार वेक्ति को बरने का अधिकार है कथन दो कथन देदेगा तीन कथन देदेगा गल्त होंगे य उसमें से सही होंगे अब आपको वह देख करके चेक करना कि कौन सा ठीक है कौन सा गलत जैसे प्पीपर में कभी ऐसे ने देखा इस आर्टीकल से संबंदित कि बीमारी से जो गरस्त वेक्ति हैं उनको मरने का अधिकार है यह आर्टीकल नमबर 21 में बताया है लेकिन यह गलत है आर्टीकल नमबर 21 अगर कोई वेक्ति अगर कोई वेक्ति किसी यंत्र के सारे जीवन चल रहा है जीवन जी रहा है या उसको जीवन चल रहा है तो उसको तो उसको मरने का अधिकार है तो उसको मरने का अधिकार है तो उसको मरने का अधिकार है यह किस आर्टीकल नमबर 21 में प्रान और धेहिक स्वेतंतरता का अधिकार सभी वेक्ति को जीवन जीने का अधिकार है कोई भी मरने की कोशिश करता है तो वह प्राद माना जाएगा जीवन जीने का अधिकार अगर को ऐसा व्यक्ति कोशिश करता है तो उस पर आई पीसी देखो यह आइटिकल 31 के 123 नहीं है इन अपनी तरफ से नॉट बन भाब रख तीन कि अगर कोई वेक्ति आत्वत्ता की कोशिश करता है तो आई पीसी जो होती है इंडियन पीनल कोड की धारा 309 के तहत उस पर जो कारवाई की जाएगी दूसरा यह कि अगर कोई वेक्ति जो भीमार है तो वह भी नहीं मर सकता उसको पर भी जो है अपराद माना जाएगा वह भी नौट नमर तीन के लगा है अगर एसा वेक्ति जिसका सरीर किसी जंतर के सारी चल रहा हो किलनी बगे तो किलनी से संब्दद को मशीन लगा रख किया है उसके सरीर के लिए तो उनको मरने का अधिकार है यह तीन बात बताई गई और यही कई बार कोशन पूचा गया है कथन लगाकर के रख देता पूशता है कि यह बात सही है यह गलत है नंबर 21 को अब की वारे दिल्ली पूस्ट में पूचा गया है कॉछा लगत है कि सुऴल की जे कौन से ठीक है कौन से गलत है तो यह हो जाएगा नंबर 21 प्रान और दैहिक स्वैतन तरता का अधिकार आर्टिकल नंबर आवर बाईस आर्टिकल नंबर बाईस एक पहले आर्टिकल एक्कीस का ही कह बह गया है आर्टिकल एक्कीस का कह यह तो हो गया है एक्कीस अब आर्टिकल एक्कीस का कह आर्टिकल एक्कीस कह इसमें तुम्हारा सिक्छा का अधीकार सिक्छा का अधीकार है बच्छों को यह जो 6 वर्स से 14 वर्स तक के बच्चों को निसुल्क सिक्छा का अधीकार जिन आर्टिकल्स के पीछे के ए भी सी लगा रखें जैसे तो पहली तो मूल संभी धान में तो आर्टिकल 21 था लेकिन जो 21 कह करके जो लगा रखा यह बात में एड किये जाते हैं संसोधन के ध्रिव तो जो इसको एड किया गया था यह 86 वा संसोधन 2002 में इसको एड किया गया था यह 86 वा संसोधन दो हजार दो को एड किया गया एड किया गया इसको जो एड किया गया था वो संसोधन का जो संसोधन था 86 वा इसको एड किया गया था निसुल्क सिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्स के बच्चों के लिए राय टू एजूकेशन राय टू एजूकेशन राय टू एजूकेशन यह हो जाएगा तुमारा आर्टीकल नंबर 21 का कै सिक्षा का अधिकार निसुल्क सिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्स तक के बच्चों के लिए और इसको जो एड किया गया था वो 86 वर्स तक 2002 के द्वारा इसको एड किया गया था यह हो जाएगा आर्टीकल 21 पूरा और 21 कै जो बाद में जोड़ा गया है अब इसकी बाद में आता है आर्टीकल नंबर 22 आर्टीकल नंबर 22 कौन सा है अब आर्टीकल नंबर 22 किताब वाली लेंगे वेज़े उसको लिख देता हूं जो लिख रख्यें सम्भी धन वगयरा में उसके बाद ये क्या होता है कैसे होता है उसके पहला तो लेखो किताब वाली लेंगे वेज़े आर्टीकल नंबर 22 कुछ दसाओं में कुछ दसाओं में निरोद से संग रक्षन कुछ दसाओं में निरोद से संग रक्षन ये क्या होता है ये इसे होता है कि मान लो कोई भेखती है मैं अपने से मान लेता हूं मैंने कोई अपराद कर दिया है और अब मैंने जब अपराद कर दिया है तो मुझे को ये सहूलियत मिलती है इसमें ये बताया गया है मालू मैंने जो केस किया है तो मुझे सरकार इतनी सहूलियत देती है कि मैं अपना कोई केस लड़ने के लिए अधीवक्ता इसको वकील वगरा बोलते हैं तो वकील अधीवक्ता मैं अपना कर सकता हूं केस से या उससे बचने के लिए ये सहूलियत हमें आर्टिकल नंबर बाइस में दे रखके कुछ दसाओं में ग्रफतारी और निरोद से संगरक्षन कुछ दसाओं में ग्रफतारी और निरोद से संगरक्षन कुछ दसाओं में ग्रफतारी और निरोद से संगरक्षन कुछ दसाओं में ग्रफतारी और यहां पर कुछ दसाओं में ग्रफतारी कुछ दसाओं में ग्रफतारी या निरोध से संग रक्षन यानि कि यह सहूलियत मिलती है जो मैंने बात अभी समझाई है कि जो सरकार सरकार निसोरी जो इस आर्टिकल के थुरी हो को सहूलियत मिलती है कि मैं अपना कोई केस से मेरा केस लड़ने के लिए मैं अपना कोई अधिवक्ता या वकीर रख सकता हूँ यह है इस आर्टिकल का मीर इसका बाइस का आप इसको ऐसे लिख सकते हो समझने के लिए किसी वैक्ती को किसी वैक्ती को ग्रफ्तारी से बचने के लिए वैक्ती कोई अपना अधिवक्ता या वकील अधिवक्ता या वकील रख सकता है अधिवक्ता या वकील अधिवक्ता या वकील रख सकता है कुछ दस्ताओं में ग्रफ्तारी या निरूर से संगरक्षन जो किसी वैक्ती पर कोई केशल रहा है तो सरकार के द्वारा ये इस आर्टिकल के द्वारा वो उसको सहुलित मिलती है कि वो वैक्ती जिस पर वो मकदमा चल रहा है जिस पर वो केश है तो वो अपना अधिवक्ता या कोई वकील रख सकता है केश से बचने के लिए ये सुवीदा हमको बिली हुई है और ये सुवीदा जो भारत पाकिस्तान और बांगला देश को छोड़कर सभी के लिए है ये जो सुवीदा है ये अपवाद में लिख ले ना अपवाद पाक और बांगला देश के व्यक्ति को छोड़कर है ये सुवीदा मिलती तो है लेकिन ये जो है हर किसी के लिए भी ये नहीं है इसमें ये अपवादे रखके हैं पाक और बांगला देश अब इसमें तुम्हारे कुछ सबसेक्संस भी करके देख रखें कि 22 का ये कौन सा है दो कौन सा है तो एक तो ही हो गया कुछ दसाम में ग्रफ्तारी और निरोद से संगरक्संस इसका दो है और है दो तीन इसके तीन है तो बाइस का दो बाइस का दो ये क्या कहता है बाइस का दो आर्टिकल ये है बाइस का दो बाइस का दो ये है कि पुलिस ने किसी व्यक्ति को बाइस का दो ये बताता है कि कि पुलिस ने किसी व्यक्ति को डाउट के बेस पर उठा लिया है पुलिस को लग रहा है कि यह वैक्ति है इसने अपराद किया है यही वैक्ति है पुलिस को डाउट है लेकर पुलिस के पास कोई प्रूफ नहीं है तो पुलिस उसको या उस वैक्ति को जब गरफतार करती है और और मजिस्ट्रेट ओफिस तक गरफतार जब से किया है और मजिस्ट्रेट ओफिस तक के टाइम में पुलिस उस वैक्ति को अधिक्तम 24 घंटे के लिए अपने पास रख सकती है वही मालू मैंने मैंने कोई जो अपराद किया है और पुलिस को मेरे पट आउट है कि वही इसी व कि तब तक अधिक से अधिक 24 घंटे के लिए मुझे को ग्रफतार कर सकते हैं यह होता आर्टिकल नंबर 22 का दो कि दूसरा पॉइंट करके यह लेख लेना पुलिस ने कि किसी वैक्ति को अपराद के लिए डाउट के बेस पर उठाया है डाउट के बेस पर ग्रफतार किया है ग्रफतार किया है तो पुलिस उस वैक्ति को तो पुलिस उस वैक्ति को मजिश्ट्रीट ओफिस तक मजिश्ट्रीट ओफिस तक लगा समय में अधिक्तम तो जब से उसके ग्रफतार किया है और तब तक मजिश्ट्रीट ओफिस तक जब तक उसको टैम लगेगा तो मजिश्ट्रीट ओफिस तक उसको अधिक्तम 24 घंटे तक वैक्ति को पुलिस रख सकती है यह बताया गया इसमें लेकिन इसमें एक सिस्टम यह और है कि इसी आर्टीकल के अंदर कि कुछ गटनाय देखने को मिली थी कि यह तो दे रख का था कि वही पुलिस किसी वी वैक्ति को डाउट है उसके पास प्रूफ नहीं है पुलिस वाले के पास तो ग्रफतार तो कर लेती थी doubt police को है कि मानलो Girls को पूरण doubt है कि बाई इसी ने किया है फिर इसके बाद में इसमें थोड़ा सा changement कर दिया इसमें changement किये कर दिया कि इसके अंदर में निवारक निरोध कानून लेकर कि ये आये थे निवारक निरोध कानून जो आर्टिकल 22 के अंडर ही आता है वो निवारक निरोद कानून क्या है निवारक निरोद कानून ये है कि पुलिस ने उसमेक्ति को उठा लिया पुलिस के पास सबूत नहीं है और पुलिस को जो पूरा विस्वास है कि केस इसी ने किया है तो निवारक निरोध कानून के तहत फिर पुलिस उसको 24 गंटे तक नहीं रखेगी फिर पुलिस उसको जो तीन महीने तक अपने पास रखेगी पूरी च्छानवीन करेगी और तीन महीने में तो फिर पुलिस को पूरी सूचना मेली जाती है कि इसने किया है या नहीं किया है तो निवारक निरोध कानून दो है यह तीन में बाइस तीन में निवारक निरोध कानून आर्टिकल बाइस के अंडर ही यह आता है क्या है निवारक निरोध कानून? निवारक निरोध कानून यह है फिर तबारा से बता देता हूँ पुलिस को पूरा मिस्वास है कि जो है अपराद इसी ने किया है लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं है पहले वाले में किया कि वह 24 घंडे तक उसको रख सकती है अपने पास में लेकिन निवारक ने रोद कानून के तहट यह बना दिया कि कानून फिर उसको वह तीन महीने त सब्सक्राइब तेन कर लेकिले ना कि यह कथन में पूछे जाते जहें दिल्ली पूलिस जिसमें बहुत सारी भीड़े बैठती इस पर में तो पॉलिटी के उसमें लगबग से लगबग छैसे साथ कोश्चन पूछे जा रहे हैं अब दल्ली पुलिस ने अपना यह सा बना दिया कि फिर वो कोश्चन को भीतर से पूछता है बही मालों साथ कोश्चन आ रहे हैं तो दो आसन पूछे लेगा पॉंच को कफन के देता है जैसे यह मैंने तर्म लिखवा रखी है इन्हें को कसर बना देगा और कहेंगा कि ठीक है यह गलत है तो आप पढ़ लेंगे तो आपको पता पढ़ जाएगा अगर आपको नहीं पता है कि आपको यही नहीं पता कि निवारक निरोद कानून में पुलिस कितने समय तक रख सकती है तो फिर वो तो गलत होई जाएगा तो निवारक निरोद कानून के तहट पुलिस व्यक्ति को तीन महीने तक अपने पास्फर रखेगी और निवारक निरोद कानून कि निवारक निरोद कानून यह जो आता है अंडर आर्टेकल बाइस यह अंडर आर्टेकल बाइस के तहत ही यह आता है क्या है निरोद कानून पर यह भी बताए आपको तो इसमें आप ऐसे लिखेंगे एक्जाम्पल से पुलिस किसी व्यक्ति को डाउट के बेस पर उठाती है और पुलिस को पूरा भरोसा है और पुलिस को पूरा भरोसा है परंतु पुलिस के पास परंतु पुलिस के पास कोई साक्षे नहीं है तो पुलिस निवारक निरोध कानून के तहद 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 तो पुलिस निवारक निरोध कानून कानून के तहट नवारक नरोद कानून के तहट तीन महीने तक रखेगी अब 24 गंटे तक नहीं रखेगी यह इसमें बताया गया है पहले तो क्या होता था कि 24 गंटे तक वो पुलिस रख सकती थी पुलिस को विश्वास मतलब पुलिस के पास कुछ साक्षे नहीं था तो मजिस्टेट ऑफिस तक उसको अधिक्तम जो 24 गंटे तक रखती थी और इसके बाद में निवारक नरोद कानून से क्या कर दिया है इसक के बाद में निवारक नरोद कानून में एक ओर आता है पोटा पोटा प्रिवन्शन ऐसम आफ टेर्रिरिज्म एक्ट ये डु 1000 में लाया गया था यह आतंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए आया गया था पोटा ये भी इसी कंदर आता निवारक निरोध कानून के ते है एक तो ये आ गया है एक और आया था ये आया था पोटा पी ओ टी ए पोटा प्रिवेंशन ओफ टेरिरिज्म एक्ट 2002 में आया था अटल विहारी इसको ले करके आया था प्रिवेंशन ओफ टेरिरिज्म एक्ट ये इधर साइड में अलग है इसमें थोड़ सी लाइन खीछ देते हैं इससे ये जो है फिर पता चल जाएगा ये अलग साइड है ये अलग साइड है ठीक है जी Prevention of Terrorism Act ये क्या था ये ये निवारक निरोध कानून था गात्तंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए ये लाया गया था निवारक निरोध कानून था आतंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए प्रोटा लाया गया था ये 2002 में लाया गया था 2002 में Stabilis गठन लेकिन इसको 2004 में खतम कर दिया गया था इसका मिसी यूज होने लगा था 2004 में इसको खतम कर दिया क्योंकि इसका मिसी यूज होने लगा था पोटा का 2004 में खतम कर दिया कौन था चार में? मनमौन सिंग और दो में अटल विहारी वाजपई दो में कौन है अटल विहारी वाजपई यह होगा पोटा यह भी निवारक निरोध कानून के तहत है पोटा अंडर आर्टिकल 22 निवारक निरोध कानून बताती है निवारक निरोध कानून यही भी है कई बार पोटा की फ लाया गया था, 2002 में लाया गया था, 2004 में इसको ख़तम कर दिया, इसका मिसी उज होने लगा था, एक और आया था मीजा, Maintenance of Internal Security Act, ये इंदरा लाई थी इसको और बाद में फ्री ये केंसल वेकर दिया गया था, क्योंकि ओफ इंटर्नल स्क्यॉरिटी एक्ट नहीं लेख लो साइड में ही आ जाये गाई यह मीजा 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 या मीजा यह इंदरा लेकर की आई थी इसको और इसी के तहट इंदरा ने लीडर्स को जो है जेल में पहुचा दिया था मेंटिनेंस ओफ इंटर्नल स्कॉरिटी एक्ट स्क्यॉरिटी एक्ट मीजा मेंटिनेंस ओफ इंटर्नल स्क्यॉरिटी एक्ट यह इंदरा लेकर की आई थी इसको और यह निवारक निरोद कानून था यह इंदरा लाई थी इसको इंदरा लाई थी निवारक निरोद कानून था यह निवारक निरोद कानून था यह ठीक है जी मीजा मीजा जो था मीजा मीजा वो कुछ बोल सकते मेंटिनेंस ओफ इंटर्न स्क्यॉर्डी एक्ट इंदरा लेकर की आई थी इसको और इसी टाइम पर ही एक जो हम आपको पता होगा कि हमारे एक पॉलिटीशन है कौन लालू यादव तो उसी वक्त पर लालू यादव को एक बेटी होई थी और उसी के नाम पर उसने इसी टाइम पर ये मीजा आया था इसी टाइम पर लालू पर एक बेटी होई थी इसकी बेटी थी ये तो उसका नाम भी उसी टाइम पर ये कानून नवारक निरोद आया था तो उसका नाम भी मीजा था इसी लिए वो रखा गय था मिन्टिनेंस ओप इंटर्नल स्क्यूर्टी एक्ट निवारक निरोध कानून था ये इंद्रा इसको ले करके आई थी बाइस के तीन आर्टिकल नमबर बाइस तीन निवारक निरोध कानून इसमें ये और लिख लेना ये जो सुवीदा हैं हलंकि मैंने ये उपर लिखवा दिया है अपवाद में कि ये जो पाक और बांगला देश को छोड़कर सभी वेक्टियों के लिए ये है आप इसमें एक इसमें लिख लेना 22 के तीन में ये सभी सुवीदा जो ये 24 गंटे वाली जो बताई थी कि 24 गंटे में छोड़ देगी ये सभी सुवीदा या कीन महिने वाली दुस्मन देश के लिए नहीं थी दुस्मन देश के लिए नहीं थी अपवाद में पाक और बांगला देश पाक और बांगला देश 22 तीन की ये बात है अब ये तुम्हारा कंप्लिट हो गया आर्टीकल नंबर 22 लंबा आर्टीकल है विश्वास रखना कि कभी कोई पूश्चन पूछा जाएगा तो इससे भर नहीं पूछा जाएगा ये इनफ करा दिया बिलकुल पीसी एस तक का भी आप एक्जाम दे ले ना पीसी एस तक की भी एक्जाम में इससे भर नहीं जाएगा ये गार्टी आर्टीकल नंबर 22 फुल करा दिये जतना भी इसमें है चीन और आएगा इसमें पाक, बंगलादेश, चीन चीन और कर लेना इसमें ये भी है ठीक है जी तो ये अब कंप्लीट है इससे आगे अब क्लास कल होगी अब आर्टीकल बाईस तक होचेगा अब आर्टीकल नंबर 23 और 24 सोशन के विरुद अधिकार है वो अगले में कर भाएंगे धन्यवाद वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सेयर और जो सब्सक्राइब जरूर करें ये आपका ही चैनल और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ठीक है धन्यवाद ये, प्काउले में, चैनल और जरूर करें खूको सब्सक्राइब वीडियो झाल